हाई फ्रेंट तो आज हम बनाने वाले हैं सामबर जिसे आप इट्ली के साथ या ढोसे के साथ अगर आप चाहिए तो गर्मा गर्म चावल के साथ भी सी सर्व कर सकते हैं यह खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है तो चलिए देश किस बात की बनाना एक स्टार्ट करते हैं कर देना है अगर आप दाल को भीगो देते हैं तो दाल हमारी फूल जाती है जिससे सांबर हमारा बहुत ही टेश्टी बनता है यहां आड़ कर देने के बाद हमें पानी आड़ करना है जिस तरह से हम दाल में पानी आड़ करते हैं उसी तरह से इसमें भी आड़ कर देंगे या यहां पर हमने एक चोथाई हल्दी पाउडराइट किया है। इसके बाद हमें कूकर पर ढगा कर उसे गैस पर रख देना है। आप इसे मीडियों फ्लेम करके गैस पर रख दें। अब चलते हम सब्जियों की तरफ। यहां पर हमने टमाटर लिया है। और गाजर लिया है। इसके बाद हम सिम्ला मिर्च और कद्दू लेंगे। इस तरह से सब्जियों को हमें आची तरह से भूल लेना है। अब चलते हम कट करते हैं इसको। यहां पर हमने एक सिम्ला मिर्च लिया है। इसे हम कट करेंगे। यहां पर हमें पूरी सिम्ला मिर्च नहीं आड़ करनी है लगवग आधी सिम्ला मिर्च आड़ करेंगी इसे हमें छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लेना है जिस तरह से हम कट कर ले रहे हैं इसी तरह से आप भी कट कर ले यहां पर हमने सिम्ला मिर्च को कट कर दिया आप चल अब हमें कद्दू कट करना है, यहाँ पर हमने कद्दू को ले लिया है, इसे हम कट करेंगे, आपको ज्यादा कद्दू नहीं कट करना है, इस तरह से आपको लगफ़क एक चोथाई कद्दू कट कर लेना है, उसे भी सेम पीसे में कट करना है, जिस तरह से हम कट कर रहे हैं, इसी तरह से आप भी cut कर ले आपको कद्दू की pieces बहुत बड़ी या बहुत छोटी नहीं रखनी है हमें जितनी भी सबजिया लेनी है सारी सबजियों को एक ही बराबर में cut करना है इसके बाद हम लौकी ले लेंगे लौकी के लगभग एक चोथाई भाग को हम cut कर लेंगे इस तरह से अच्छी तरह से छिलके को छील कर आप लौकी को cut कर लें याद रखें सारी सबजियों के एक ही जैसे pieces हों जादे बड़े आकार मिना हों इसके बाद हम एक प्याज ले लेंगे उसे भी cut कर लेंगे याद रखें हमें प्याज को जादा बारिक नहीं cut करना है अब हम सबजियों को side करते हैं चलते हैं कोकर की तरफ यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे दाल बिल्कुल पक कर ready हो चुकी है एक बार हम कल्ची से निकालकर आपनों को दिखा देते हैं देख सकते हैं कि बिल्कुल पक चुकी है इसके बाद गैस पर हमें यह कढ़ाई रखना है उसमें हम ओयल एड़ कर देंगे जब हमारा ओयल गर्म हो जाए तो आधे चमच के बराबर हमें राई एड़ कर देना है राई चटक जाने के बाद हमें मेथी एड़ करना है मेथी एड़ कर देने के बाद हमें इसमें लाल मिर्च एड़ करेंगे यहाँ पर लगबग हमने चार लाल मिर्च लिये इसे हम एड़ कर देंगे आप देखे का नुसाल लाल में चाइट कर सकते हैं इसके बाद इसमें हमें 10-12 कढ़ी पत्ते के आइट करना है यहां पर हमें 10-12 कढ़ी पत्ता लिया है लगभा 2-5 के बराबर हम हेंग लिंगे उसे आइट कर देंगे अब हमें प्याज को आइट कर देना है जो हमने कट करके रखा हुआ था उसे हम आइट कर देंगे प्याज को हमें धीरे धीरे मिलाते हुए भून लेना है याद रखें आपको फ्लेम ज्यादा हाई नहीं रखना है इसमें आप बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखें प्याज को हमें जादा भूनना नहीं है कुछी इस तरह से हो जाए तब हम इसमें टामाटर आड़ कर देंगे यहाँ पर लगवग हमने एक बड़ा टामाटर कट किया था इससे हम आड़ कर देंगे अब हमें सब्जियों को आड़ करना है आड़ करते हुए हम एक बार सब्जियों को बारें फिर से बताते हैं यहाँ पर हमने लौकी, कद्दू, सिम्ला मिर्च इसकी बाद हम गाजर इस तरह से कट करके सारे सब्जियों को हमें आड़ कर देना है अगर आपके पास और भी सब्जियां हो तो और भी आड़ कर सकते हैं जो भी सब्जियां आपको पसंद है, उसे आप आड़ कर सकते हैं इन सारे सब्जियों को हमें मिलाते हुए भून लेना है अब हम इस पर लिट लगा देंगे open करने के बाद एक बार फिर से हम देखेंगे हमारी सब्चियां लगवग soft हो चुकी है अभी हमें एक बार और लिड लगाने के आप सकता है हम फिर से इस पर लिड लगा देंगे फिर से हम open करते हैं तब उसमें हमें स्वाद के अनुसा नमक आड़ कर देना है आपको नमक ज्यादा नहीं आड़ करना है क्योंकि हमने कूकर में भी नमक आड़ किया इसलिए हम थोड़ा कम नमक आड़ करेंगे इसके बाद यहां पर हमने सांबर मसाला लिया है उसे हम आड़ कर देंगे लगबग दो चमज के बराबर हमने सांबर मसाला लिया था उसे ऐट कर देने के बाद आप अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे सांबर मसाला मार्किट में अउलेबल है, मिल जाता है आसानी से इसके बाद हम PC हुई काली मिर्च ऐट करेंगे इस तरह ते लगबग आदे चमच के बराबर हमने काली मिर्च लिया था उसे आट कर देने के बाद अच्छी तरह से एक बार हम फिर से मिला लेंगे देख सकते हैं हमारी सब्जियां लगबग पक चुकी है अब उसमें हमें पानी आट कर देना है यहाँ पर हमने पानी आट कर दिया है यहाँ पर लगबग हमने डेड़ कप के बराबर पानी आट किया है इतने में हमारी सब्जियां पक जाएंगे पानी आट कर देने के बाद इस तरह से मिलाते हुए हम इस पर लिड लगा देंगे लिट लगा देने के बाद हम इसे दो या तीन मिनट के लिए पकने देंगे विल्कुल मीडियम फ्लेम करके आप दो तीन मिनट के लिए इसे पकने दे ओपन करने के बाद देखते हैं कि हमारी सब्जी लभख पक चुकी है अगर आपको सांबर पतला चाहिए तो पानी को जादा ना जलाएं उसे इस तरह से ही रहने दे अब हमें कुकर की तरफ चलना है यहाँ पर हमें तुरे की दाल को अच्छी तरह से मिलाते हुए उसे आड़ कर देना है इसे हम कड़ाई में इस तरह से अड़ कर देंगे याद रखें आपको जब भी यहाँ पर दाल को अड़ करना हो तब आप बिल्कुल फ्लेम को लो रखेंगे अगर आप फ्लेम को थोड़ा भी हाई रखेंगे तो कड़ाई के बाहर हमारी दाला आ जाएगी इस वज़े से आपको फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है इस तरह से आइड कर देने के बाद कुछ देर के लिए हम इसे फिर से पकाएंगे अब इस पर हम लेट लगा के लगभद दो या तीन मिनट के लिए हमें पकने देना है थोड़े देर के लिए हम इस तरह से सांबर को पकने देंगे ताकि हमारी सब्जिया इसमें अच्छी तरह से मिल जाएं अच्छी तरह सब्जिया जब तक नहीं पकेंगी तब तक ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगएगा इसलिए लगभग हमें दो या तेन मिनट के लिए इसे गैस पर ही रहने देंगे अगर आपको गाढ़ा सामबर चाहिए तो आप थोड़ा इसके पानी को जला सकते हैं अगर आपको गाढ़ा सामबर नहीं चाहिए पतला चाहिए तो आप इसी उतार सकते हैं उतारने से पहले हमें इसमें एक छोटा टुकड़ा गुड कायट कर देना है थोड़े देर के लिए लिड लगा देते हैं अब आप देख सकते हैं हमारा सांबर बिलकु रेडि हो चुका है इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से घर पर सांबर बना सकते हैं अगर हमारे वीडियो अच्छी लगे तो लायक और सब्सक्राइब अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ